हेलो एवरीवन, मैं Vijay Sir आप लोग का इस क्लास में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड देखिए, ये आपका इंग्लिश से रिलेटेड चैनल है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए, आज हम कुछ amazing Facts को लेकर आए हुए हैं, इंग्लिश से रिलेटेड कुछ amazing Facts, जैसे कि अगर आई है तो I के साथ में आप इज का यूज कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इस प्रकार के बहुत सारे कुछ इसमें amazing Facts के बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या-क्या इसमें है। देखिए, तो यहाँ पे आपको एक सेंटेंस दिखाई दे रहा है, लिखा हुआ है quick brown fox jumps over the lazy dog. देखिए, इस सेंटेंस में आपको ए से लेकर के जेड तक के सभी लेटर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए, ए बी सी, ठीक है, D down, D dog, E over, F fox, G dog, H आपका है इसमें, आई जे के आपका है यहाँ के, एल एम एन ओ और P Q R W X, P Q R, ठीक है, you we और डब्ल्यू एक्स और वाई आपका है यहाँ और जेड भी यहाँ, ठीक है। <clears throat> देखिए, तो आपका ए से जेड तक इस सेंटेंस में पूरा मिला है, ठीक है। तो इस प्रकार के सेंटेंस को हम कहते हैं, देखिए, पैंग्राम, ठीक है। इस प्रकार के सेंटेंस को हम पैंग्राम कहते हैं जिसमें A to Z मिलता है। तो देखिए फ्रेंड, पहला ये आपका है कि ए से जेड इस सेंटेंस में आपको पूरे लेटर देखने को मिलेंगे। तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं अगले फैक्ट की तरफ।
देखिए, क्या आई के साथ इज का प्रयोग हो सकता है? आई के साथ तो हम एम जानते हैं, वाज जानते हैं, ठीक है, लेकिन आई के साथ क्या इज का प्रयोग हो सकता है? तो देखिए फ्रेंड, बिल्कुल हो सकता है। कब हो सकता है? देखिए, I is a small letter, I एक छोटा लेटर है, तो आई यहाँ पे आई के साथ इज का प्रयोग हुआ है, ठीक है। I is the ninth letter of English language, I अंग्रेजी भाषा का नौवां अक्षर है, तो इस प्रकार से आई के साथ देखिए इज का प्रयोग हुआ है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्या है। क्यू के साथ 99% यू आता है, मतलब हमेशा जो क्यू होता है इसके साथ 99% यू आता है, क्योंकि क्यू का जो स्पेलिंग होता है वह यू के बिना अधूरा होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ लिखा गया है Qatar, Q A T A R, इसमें क्यू के बाद यू नहीं आया हुआ है, ठीक है। तो चलिए कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को देखते हैं। देखिए अगला कह रहा है पैलिंड्रोमिक वर्ड्स। पैलिंड्रोमिक वर्ड्स क्या होते हैं? वह शब्द होते हैं जिनके लेफ्ट या राइट से पढ़ने पर एक ही नहीं जाते, यानी अगर आप इधर से पढ़ रहे हैं तब भी वही चीज़ होगा, इधर से पढ़ रहे हैं तब भी वही चीज़ होगा। चलिए एग्जाम्पल हम देखते हैं। देखिए लिखा गया level, L E V E L या L E V E L, दोनों एक साइड है। Madam, M A D A M, M A D A M, ठीक है। ये आपके इधर, चाहे आप लेफ्ट से पढ़िए या राइट से पढ़िए, दोनों सेम है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, अगला आपका है एम्बीग्राम वर्ड्स, ठीक है। एम्बीग्राम वर्ड्स क्या होते हैं? वह शब्द होते हैं जिन्हें उल्टा या सीधा पढ़ने पर एक समान होता है। उल्टा मतलब या तो आप ऊपर से पढ़िए या तो नीचे से पढ़िए, वो क्या होंगे? एक समान होंगे। चलिए देखते हैं इसको। यहाँ लिखा हुआ है swims, S W I M S, swims. अब इसको आप ऊपर से पढ़िए या नीचे से पढ़िए, यह एक समान होगा, चाहे आप मोबाइल को उल्टा करके देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम।
देखिए आगे आपको दो ऐसे वर्ड लिखे हुए हैं जिसके अंदर आपको पांचों vowel देखने को मिलेंगे, ठीक है। एक आपका एजुकेशन, एक आपका फेवरेट। इन दोनों के अंदर आपको पांचों vowel देखने को मिलेंगे। देखिए E A E I O U, A E I O U, है ना amazing Facts. नेक्स्ट देखिए, देखिए नो vowel यहाँ लिखा हुआ है, बिना vowel का, ठीक है। सबसे बड़ा लेटर आपका यहाँ पे लिखा गया है रिदम, ठीक है। दो दो चार छः, छः अक्षर का बिना vowel का वर्ड है रिदम, इसके अंदर कोई vowel नहीं है, ठीक है ना, है ना। फिर नेक्स्ट कुछ देखते हैं अगला। देखिए एक वर्ड लिखा हुआ द, इसको हम द पढ़ते हैं कि दी पढ़ते हैं, ठीक है। इसको देखिए, देखिए यहाँ लिखा हुआ है दी एलिफेंट, ठीक है। अब देखिए इन दोनों में क्या अंतर है। अगर ये वा, पहला जो साउंड है vowel साउंड है तो द को हम पढ़ेंगे दी, अगर कॉन्सोनेंट साउंड है तो पढ़ेंगे द, जैसे दी एलिफेंट द काउ, है ना। तो I hope कि आपको वीडियो समझ में आया होगा और आप इस इंटरेस्टिंग फैक्ट को जाने होंगे। ऐसे ही रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए और ग्रामर को सीखने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Thanks all of you.